तो दोस्तों अगर आप भी जो है यहाँ पर HDFC से यहाँ पर दो, दोस्तों अपना mobile number change करना चाहते हो, किन केसेस में आप चेंज कर सकते हो और उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, सब कुछ बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा, काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो ये होने वाली है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अगर अपना mobile number change करना है तो किन केसेस में आप कर सकते हो वो चीज मैं आपको बतला देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों अगर आपका फोन गुम हो चुका है या फिर आपको कोई भी जरूरी काम है तो आप जो है यहाँ पर इसे चेंज कर सकते हो। सो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो है आपका मोबाइल का जो एप्लीकेशन है ना दोस्तों, उससे नहीं होगा, आपको इसे HDFC के जो यहाँ पर वेबसाइट है उससे करना होगा, ठीक है। सो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपका ये जो प्रॉब्लम है दोस्तों किस तरीके से सॉल्व होगा सब कुछ मैं बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको आ जाना है गूगल पर, ठीक है। अब जो जो मैं स्टेप्स बताऊंगा दोस्तों सेम टू सेम आपको करना है और कहीं कहीं से मैंने दोस्तों स्क्रीनशॉट भी लिए हुए हैं तो थोड़ा सा आपको इमेज में क्लियर कर दिखने में थोड़ा प्रॉब्लम होगा, ठीक है। सो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो स्टेप्स मैं बताने जा रहा हूँ वही आपको करना है। सबसे पहले दोस्तों आपको आ जाना है गूगल में। गूगल में आने के बाद दोस्तों आपको सर्च करना है HDFC net banking, ठीक है। यहाँ से मैं सर्च कर लेता हूँ HDFC net banking। आपको ये सर्च करना है दोस्तों, फर्स्ट वाला जो आपके पास एप्लीकेशन आएगा तो इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो आपको ऑप्शन मांगेगा log in to net banking and customer ID user ID, ठीक है। तो आपको कस्टमर आईडी अपना डाल देना है एंड दोस्तों यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अगर आप भूल चुके हो तो आपको जो है फॉरगेट कस्टमर आईडी का ऑप्शन मिल जाता है, वहां से आप कर लेना, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ कस्टमर आईडी यूजर आईडी आपको डाल देना। उसके बाद का जो प्रोसेस है, सो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे कस्टमर आईडी डाल दोगे तो आपको जो है यहाँ पर पासवर्ड और पिन मांगेगा, तो आपका जो भी पासवर्ड है पिन है वो आप डाल देना। जैसे यहाँ पर देख सकते हो ये पासवर्ड हमारा मांगा जा रहा है तो ये पासवर्ड आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। अब दोस्तों ये पासवर्ड आप डाल दोगे, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर अगर आप भूल चुके तो फॉरगेट पासवर्ड एंड पिन का भी ऑप्शन है तो इस पर आप क्लिक कर लेना, ठीक है। देन दोस्तों यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर पासवर्ड पिन अपना डाल देना है और नीचे यहाँ पर दोस्तों आपको देख सकते हो लॉगिन का एक ऑप्शन मिल रहा है, तो लॉगिन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब जैसे लॉगिन वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करोगे दोस्तों तो यहाँ पर जो है आपको जो है आगे चले जाना है, कुछ इस तरीके का पेज खुलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों इस पेज में आपको क्या करना है, जूम करना है। यहाँ पर दोस्तों मैं जूम करके आपको दिखलाता हूँ, तो कुछ इस तरीके से आपको लॉग आउट के पास यहाँ पर जूम करना है दोस्तों और आपके पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर ऊपर के साइड आप देख सकते हो एसएमएस बैंकिंग रजिस्ट्रेशन, ठीक है, ये ऊपर सबसे आपको दिख रहा है ऑप्शन, तो ये आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है, एसएमएस बैंकिंग रजिस्ट्रेशन जो है उस पर आप क्लिक करना। उस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरीके का ऑप्शन शो होगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपका प्राइमरी अकाउंट नंबर डालना है आपको HDFC का, ठीक है। देन दोस्तों आपको कंट्री चूज कर लेना है, कंट्री कोड जो है इंडिया का 91 है तो आपको 91 कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर प्लस वन होगा या फिर कुछ भी हो सकता है, तो आपको 91 कर लेना है। देन दोस्तों यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको डाल देना है और यहाँ पे जो टर्म्स एंड कंडीशन है दोस्तों इस पर आपको क्लिक कर देना है एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। देन दोस्तों आप जैसे ही कर दोगे उसके बाद देख सकते हो हमने डाल दिया, कंफर्म के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। एंड जैसे ही कंफर्म के ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे दोस्तों तो यहाँ पर जो है आपका जो है यहाँ पर दोस्तों आपको मोबाइल नंबर जो आप नया डालना चाहते हो उसे डालने का ऑप्शन आएगा, तो वो नंबर आप डाल देना दोस्तों एंड आपका जो है यहाँ पर नया मोबाइल नंबर आपका ले लेगा, ठीक है। और इसमें कुछ टाइम लगेगा दोस्तों 48 आवर्स के आसपास, तो उतना टाइम आपको वेट करना होगा। सो होप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कीजिएगा। एंड मिलता हूँ दोस्तों ऐसे कोई नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।